Hello student, welcome to my channel. Student, आज की इस वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों के साथ gk एंड जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट एंड सेलेक्टिव क्वेश्चन के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। ये क्वेश्चन जो है, अगर आप SSC CHSL की तैयारी कर रहे हैं, CGL, MTS या फिर अदर कोई गवर्नमेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके लिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इसमें जो भी क्वेश्चन है उससे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं, उनसे मतलब जितने भी इम्पोर्टेंट और भी क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। इससे क्या होगा कि एक चीज़ के बारे में अगर आप डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा और वो आपको ज़्यादा दिन तक याद भी रहेगा, आप भूलेंगे भी नहीं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन वीडियो के अपलोड होती ही मिल जाए। और आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम एक एक क्वेश्चन जो है एक एक करके देख लेते हैं डिटेल में। तो जैसे कि हम फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, डॉट डॉट के वास्तुकार ने नई दिल्ली के लोटस टेम्पल को डिज़ाइन किया था, यानी कि किस कंट्री के वास्तुकार ने नई दिल्ली में जो लोटस टेम्पल बना हुआ है उसका डिज़ाइन जो है वो किसने प्रिपेयर किया था, तो कौन से कंट्री के हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यानी कि कनाडा, ठीक है। अब इससे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि अगर लोटस टेम्पल को किसी ने डिज़ाइन किया है तो वो कौन थे, ठीक है, किसने लोटस टेम्पल को डिज़ाइन किया, उनका नाम क्या था, ठीक है। तो फरीवर्ज साहबा ने इस लोटस टेम्पल को जो है वो डिज़ाइन किया है, ये कनाडा के रहने वाले हैं। अब एक और चीज़ आता है कि लोटस टेम्पल जो है वो कब बना था, तो इसको जो है 1986 में कंप्लीट बनाया गया था, ठीक है। अब इससे रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि लोटस टेम्पल जो है वो किस धर्म से बिलोंग करता है, मतलब किस धर्म से बिलोंग करता है। तो लोटस टेम्पल जो है वो बहाई उपासना स्थल है, ठीक है, यानी कि ये बहाई धर्म से बिलोंग करता है। इसमें लोटस टेम्पल में कोई भी मूर्ति नहीं होती है, कोई भी मतलब किसी भी धर्म से नहीं होता, लेकिन हाँ बहाई उपासना स्थल है। तो आई होप आपको इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन मैंने बताए, जैसे कि लोटस टेम्पल जो है कहाँ पे है, नई दिल्ली में है, ठीक है, और ये किस धर्म से बिलोंग करता है, तो ये बहाई उपासना स्थल है, ठीक है, बहाई धर्म से, ठीक है। और इसको किसने बनाया और वो कहाँ के रहने वाले हैं, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन तो आपके रेडी हो गए हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, तो सेकंड क्वेश्चन है भूटान का राष्ट्रीय खेल है, यानी कि भूटान का राष्ट्रीय खेल जो है वो कौन सा है। फर्स्ट है तीरंदाजी, बी ऑप्शन है शूटिंग, सी ऑप्शन है ताइक्वांडो, डी है रेसलिंग। तो भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, यानी तीरंदाजी। ओके, एंड इसमें सेकंड ऑप्शन जो है शूटिंग, यानी शूटिंग जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो ये स्विट्जरलैंड का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। एंड नेक्स्ट आता है ताइक्वांडो। ताइक्वांडो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो ये दक्षिण कोरिया का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। और नेक्स्ट है रेसलिंग, तो रेसलिंग जो है वो टर्की कंट्री का राष्ट्रीय खेल है। ओके, एंड चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में निर्मित कच्चे तेल की पाइपलाइन का क्या नाम है? ठीक है, यानी कि भारत में निर्मित कच्चे तेल की पाइपलाइन का नाम क्या है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर है हजी, ऑप्शन नंबर ए है हजीरा विजयपुर जगदीशपुर, यानी कि H B J gas pipeline, Naharkatia Noonmati Barauni pipeline, Kandla Bathinda pipeline, Mumbai high Mumbai Ankleshwar Koyali pipeline. तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि Naharkatia Noonmati Barauni pipeline. Okay, and चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सकरिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो अब इससे रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट जो है क्वेश्चन बन जाता है कि इसका जो है गठन कब हुआ था, यानी सकरिया आयोग का गठन कब हुआ था? तो इसका गठन जो है 1983 यानी कि उन्नीस सौ तिरासी में इसका गठन हुआ था, ठीक है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, अपसौरिकता की परिघटना के दौरान पृथ्वी और सूर्य के बीच अनुमानित दूरी कितनी होती है? ठीक है, तो अभी एक वर्ड आता है इसमें अपसौरिकता, ये अपसौरिकता होता क्या है? ठीक है, तो अपसौरिकता वह होता है जब पृथ्वी की कक्षा में वह स्थिति जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में सबसे ज़्यादा दूरी होती है तो उसको अपसौर यानी अपसौरिकता कहते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये पूछा गया है कि अपसौरिकता की परिघटना के दौरान पृथ्वी और सूर्य के बीच अनुमानित कितनी दूरी होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक सौ बावन मिलियन किलोमीटर, ठीक है। तो अभी जैसा कि मैंने आपको बताया, अपसौरिकता का मतलब जो होता है पृथ्वी की कक्षा से पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी जो होती है उसको अपसौरिकता कहते हैं। इसकी मैंने आपको दूरी भी बता दी, ठीक है। तो अब आता है कि सबसे कम कब होता है और जब सबसे कम होता है तो उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, ठीक है। तो सबसे कम जो होता है दूरी उसको उपसौर कहते हैं, ठीक है। तो उपसौर जो है जब पृथ्वी की कक्षा से सूर्य और पृथ्वी की सबसे कम दूरी रहती है उसको उपसौर कहते हैं। अब ये इसकी दूरी अप्रॉक्स कितनी होती है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आपका ये बन जाता है कि अनुमानित सबसे कम दूरी कितनी होती है, ठीक है। तो इसकी सबसे कम दूरी जो हो जाएगी एक 40 मिलियन किलोमीटर, राइट। यानी कि उपसौर यानी कि सबसे कम दूरी और अपसौर यानी कि सबसे ज़्यादा जब दूरी रहेगी तो उसको अपसौर कहते हैं, ठीक है। और ये जो उपसौर की घटना होती है वो 2 से 5 जनवरी के बीच में अप्रॉक्स होती है एंड अपसौर की जो घटना होती है वो अप्रॉक्स 4 जुलाई को बनती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की वजह से आपके कई सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और कई सारे क्वेश्चन आपके रेडी हो गए होंगे, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन से एक और चीज़ बन जाता है, सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी जो होती है वो कितनी होती है? तो 15 करोड़ किलोमीटर जो है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी होती है, ठीक है। एंड इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय ओजोन का अधिकांश भाग वायुमंडल की किस परत में पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको डिटेल में कल जो मैंने वीडियो अपलोड की थी gk जीएस की, उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया है। अगर आपने वो वीडियो देखी है तो डेफिनेटली मुझे पता है कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो 100% आपको पता होगा। तो अगर जिन लोगों को नहीं पता, चलिए मैं फिर से बता देती हूँ कि जैसा कि वायुमंडल में जो है वो चार लेयर होती है, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल एंड थर्मोस्फेयर यानी कि ताप मंडल, ठीक है। तो ये ताप मंडल जो होता है वो आयन मंडल भी कहते हैं, आयन मंडल एंड आयन सीमा मंडल, ठीक है। एंड क्वेश्चन में पूछा गया है वायुमंडलीय ओजोन का अधिकांश भाग वायुमंडल के किस परत में पाया जाता है? तो कल मैंने आपको बताया था, अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको आई बटन पे उसका लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि समताप मंडल, ठीक है। यानी कि जो समताप मंडल होता है इसमें ही ओजोन गैस होती है, ठीक है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है वायुमंडलीय ओजोन का अधिकांश भाग वायुमंडल के किस परत में पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि समताप मंडल। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा टिन का प्रतीक है, ठीक है। तो टिन का प्रतीक चिन्ह क्या है, रासायनिक चिन्ह क्या है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एस एन, ठीक है। तो अभी जैसा कि आप देख सकते हैं S I T I T A लिखा हुआ है, तो अब ये किस चीज़ का प्रतीक है, तो आपको इसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। तो एस आई जो है वो सिलिकॉन का प्रतीक है एंड टी आई जो है वो टाइटेनियम का प्रतीक चिन्ह है एंड टी ए जो है वो टैंटलम का प्रतीक चिन्ह है, ठीक है। अब इसमें से एक और क्वेश्चन बन जाता है कि आपसे ये पूछ लिया जाता है कि टिन का एटॉमिक नंबर क्या होता है, ठीक है। टिन का एटॉमिक नंबर जो होता है वो 50 होता है, ठीक है। एंड इसका परमाणु भार जो होता है वो एक सौ अठारह पॉइंट सेवन वन ज़ीरो होता है, ठीक है। एंड अगर एस आई यानी कि सिलिकॉन का बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर 14 होता है, ठीक है। एंड टाइटेनियम का जो एटॉमिक नंबर होता है वो 22 यानी 22 होता है। ओके, एंड टेंटलम का एटॉमिक नंबर जो होता है वो वो 73 होता है। ओके, सो आई होप इसके बारे में आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भटियाली निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक संगीत है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Paschim Bengal. Bhatiali जो है वो पश्चिम बंगाल का लोक संगीत है। और पश्चिम बंगाल का एक और जो है वो लोक संगीत है जो कि है बहुला, यानी कि इसका दो लोक संगीत है, बहुला एंड भटियाली। ठीक है, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन जो है वो क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देख लेते हैं। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य में विधानसभा के गठन का प्रावधान है? ठीक है, तो कौन सा अनुच्छेद हो जाएगा इसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 168। ठीक है, तो अभी इसमें से एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी कि आपको ये जो अनुच्छेद वगैरह है वो आपको एक बार डिटेल में पढ़ लेना चाहिए। अगर आप डिटेल में पढ़ लेंगे तो सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, अभी एक चीज़ और आपको पता होगा कि लोकसभा का गठन जो है वो किस अनुच्छेद में है। तो लोकसभा के गठन का प्रावधान जो है वो अनुच्छेद इक्यासी एंड 331 में इसके बारे में जो है वो वर्णन किया गया है, तो आप इसको भी देख लीजिएगा। ओके, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में कौन सा बैंक जो है मुद्रा नोट छापता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप हमें comment सेक्शन में बताइए। ठीक है, I know आप में से काफ़ी सारे लोगों को ये चीज़ पता होगा। ठीक है, तो जिन लोगों को पता है वो comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा इसका राइट आंसर क्या है। तो ये आपके लिए है, ये क्वेश्चन आपके लिए, आप इसका राइट आंसर comment बॉक्स में दीजिएगा। ओके, सो आई होप आपको ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आई होप आपकी समझ में आ गए होंगे। जितने भी क्वेश्चन मैंने बताए आपको ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप लोग इसको जो है एक बार पढ़ने के बाद नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आपको हमेशा जो है माइंड में आपके रहे, आप भूले बिल्कुल भी नहीं। ओके, सो आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। सो थैंक यू.